कॉंग्रिस नेता दिग्विजी सिंग के बाद अब उनके अंत्री मंदिल के कभी एहम साथी रहे राजमणी पटेल ने भी एर स्ट्राइक के सबूत मागे हैं मद्यप्रदेश से राजिसभा सांसर्थ राजमणी पटेल ने कहा है कि सर्जिकल स्ट्राइक और बड़े हमलों की सूरत में हमेशा से ही तबाही के सबूत और तस्वीरे सामने आती रही है उन्हें ने उधारण देते हुए कहा कि ऐसी स्थित्यों में आतंकी बकरों की तबाही और मारे गए आतंक्यों की लाशे दिखाए जाती है लेकिन इस बार की एर स्ट्राइक में ऐसा कुछ भी सामने नहीं आया उन्हेंने आतंक्यों के मोत के आकड़ों पर भाजपा आजक्ष के बयान पर भी निशाना साधा बार बाहे हुई निशी त्रियू से प्रसंसनी है सेना के सवर को सलाम करते हैं बार बार सलाम करते हैं लेकिन जो उसका एक राजनेतिक रिश्कों से जो भी सिलेशन करने का प्रयास किया जाता है वो नहीं होना चाहिए क्योंकि अभी तक जितने सर्गिकल स्टाइक हुई हैं बड़े से बड़े हमले हुए हैं एक एक का आप सब लोगों ने देखा होगा कि अभी माने जहां सर्गिकल स्टाइक होती है वहां का पूरा पिक्चर माने पभलिस होता है कि वहां कितने बंकरों को दिखाया जाते कि बंकर कूट रहा है इतनी लासें पड़े हुई है इतन कुछ नहीं दिखाया गया, क्यों नहीं दिखाया गया, जबकि एक भिल कहीं कोई घट नहीं घटना होती, उसका फूरा पूरा पिक्चर दिखाया जाता था, इसमें कुछ नहीं दिखाया कि इतने मारे गए, упिझाक वियान आता है कि 250 मारे गए, और तीसरा बियान आता है शाड़े तीन सुमारे गए तो इस तरह की परिशितिया जो है हमारी मानसिक्ता को संदेह के दाइरे में लाता है पैंकि बहल इतना कहना चाहता है गाड़ी लेकर कितना बड़ा आर्डियक्स बस में लेकर के कोई बेख चला जाता है वहाँ जहाँ एक चप्पे चप्पे पर सारे चीजों की तलासी होती है वो कैसी लेकर की चला गया है इस तरह इसे घटना हो गई तो कुछ ऐसी परिशितिया है जो माने संदेह देते हैं इसका इसका जवाब मिलना चाहिए इसका माने जो है तो टीका टीकपणी होती है इसकी बात हम लोग करते हैं बाते हैं किसी तरह का सवर के संब्द में कोई भई नहीं है सलाम करते हैं और मारी बहादूर सेना है पुलीस है निश्ची तरूप से उनको काम्यावी भी मिलेगे और इसका बदला लेगे राम मंदिर का मुद्द भी अब ताफी गर्माया था फिर इठंडा हो गया राम मंदिर का मुद्द भाह सब लोग जानते हैं कि लंबा मुद्द है जब चुनाव आता है जब उससे कुछ फायदा राजनेतिक लेने के बात होती है तो राम आ जाते हैं उसके वाद पांच साल राम का बयापार चलता है